Hey guys, welcome back to my channel. आज मैंने आपके साथ शेयर किया है कि आपको आंवला पाउडर किस तरीके से अपने बालों पर अप्लाई करना चाहिए जिससे कि आपको 100% रिजल्ट मिलेगा। जी पैक ना सिर्फ व्हाइट हेयर्स, grey हेयर्स वालों के लिए है। अगर आपके बाल डल हो चुके हैं, आपके बालों में बिल्कुल भी जान नहीं है, आपके बाल डैमेज हैं, तो आप इसे यूज कर सकते हैं। मैंने आज ही इस पैक को अपने बालों पर अप्लाई किया था। इससे आपके बालों में बहुत ही अच्छी शाइन आएगी, साथ साथ बहुत ही प्यारा सा कलर आपके बालों पर आने वाला है। तो आप इसे जरूर ट्राई करके देखिएगा, आपको इसका 100% रिजल्ट मिलेगा। आपके बालों के जितने भी प्रॉब्लम्स हैं इस पैक को लगाने के बाद दूर होने वाली है, क्योंकि ये आपके व्हाइट हेयर्स को ब्लैक करेगा, साथ ही साथ आपके बालों में शाइन लेके आएगा, आपके बालों की ग्रोथ को डबल करेगा। लड़कियां हों, लड़के हों, बड़े बुजुर्ग सभी इसे यूज कर सकते हैं। ये सभी को बेस्ट और 100% रिजल्ट देने वाला है। इसे बनाना और लगाना बहुत ही आसान है। वीडियो में मैंने आपसे शेयर किया है कि किस तरीके से आपको इसे तैयार करना है और कितने टाइम के बाद हेयर वॉश करने हैं। तो आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा, उसके बाद ही इस पैक को तैयार करें और अपने बालों पर लगाएं।
पावरफुल hair pack बनाने के लिए आपको लेना है एक पैन, इसमें ऐड कीजिए तीन से चार चम्मच कॉफ़ी पाउडर। नेक्स्ट हम जो चीज़ इसमें ऐड करेंगे वो है जी आंवला पाउडर। आपको तीन से चार चम्मच आंवला पाउडर इसमें ऐड करने हैं। आंवला पाउडर से कैसे बाल काले होते हैं आगे आपके साथ वीडियो में शेयर करूंगी। नेक्स्ट इसमें यूज़ कर रही हूँ मैं दो से तीन चम्मच चाय की पत्ती। आप जो भी घर पर चाय बनाने के लिए पत्ती यूज़ करते हैं वही चाय की पत्ती लीजिए। नेक्स्ट जो चीज़ मैं इसमें ऐड कर रही हूँ वो ऑप्शनल है, ये है रीठा पाउडर। अगर आपके पास अवेलेबल है तो ऐड कर लीजिए, वरना स्किप कर दीजिए। एक गिलास पानी डालिए, इसको अच्छी तरह से मिक्स कीजिए। अब आपको जाना है अपने किचन में, गैस का फ्लेम ऑन कीजिए और इसे चार से पाँच मिनट तक अच्छी तरह से पकने दीजिए। चार से पाँच मिनट हल्की आंच पर पकने के बाद इसका कलर बिल्कुल चेंज हो जाएगा, ये बिल्कुल डार्क ब्राउन कलर यानी कि कॉफ़ी कलर में कन्वर्ट हो जाएगा। आप देख सकते हैं कि जितनी चीज़ें हमने इसमें ऐड की है उन सभी चीज़ों की इसमें गुडनेस चली गई है। इसको अब ठंडा होने के लिए छोड़ दीजिए।
अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है इस वीडियो से रिलेटेड तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में मुझसे कमेंट कर कर पूछ सकते हैं, मैं आपके हर क्वेश्चन का रिप्लाई जरूर दूंगी गाइस। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे, पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। इस वीडियो के लिए एक लाइक तो बनता है। आपके एक एक लाइक से मुझे बहुत सारी मोटिवेशन और सपोर्ट मिलती है। अपना प्यार मेरे चैनल पर इसी तरह बना के रखिएगा। साथ ही साथ मेरे चैनल को आपने अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नीचे जो आप रेड कलर का सब्सक्राइब बटन देख रहे हैं उसे क्लिक कीजिए और ग्रे में कन्वर्ट कर दीजिए। बाद में छोटा सा बेल बटन होगा उसे जरूर क्लिक कर लेना ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक जरूर पहुंचे और आप मेरी हर वीडियो वॉच कर पाए।
अब हम तैयार करेंगे पैक। उसके लिए आपको लेना है एक बर्तन, इसमें ऐड कीजिए तीन से चार चम्मच नीम पाउडर यानी कि नीम के पत्तों का पाउडर।
गाइस, ये पाउडर आपके बालों में जितनी भी डैंड्रफ, खुजली, इचिंग की प्रॉब्लम है उसे दूर करता है और नेचुरल तरीके से आपके बालों को काला करेगा। नेक्स्ट मैं इसमें ऐड कर रही हूँ हिबिस्कुस पाउडर, यानी कि गुलहड़ के फूलों का पाउडर। इससे आपके बालों में बहुत ही अच्छा सा कलर आएगा, आपके बालों में शाइन ऐड होगी। अब आपको लेना है जी कॉफ़ी पाउडर। आपके घर में जो भी कॉफ़ी पाउडर अवेलेबल है आप उसे यूज़ कर सकते हैं। आपको छः से सात चम्मच इसमें कॉफ़ी पाउडर ऐड करना है। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। नेक्स्ट हम जो चीज़ इसमें ऐड करेंगे वो है जी हिना पाउडर, यानी कि मेहंदी। आपके बालों पर जो भी मेहंदी सूट करती है आप उसे यूज़ कर सकते हैं अपने बालों की लेंथ के अकॉर्डिंग। मैंने यहाँ पर आठ से दस चम्मच हिना पाउडर लिए हैं। अच्छी तरह से मिक्स कर दीजिए। अब हमने जो पानी तैयार किया था उस पानी को लेकर हम इसका एक थिक गाढ़ा पेस्ट तैयार कर लेंगे, जिससे कि हमारे बालों में बहुत ही अच्छा कलर आएगा। गाइस, आप इसे एक बार ट्राई करके देखिए, आप खुद कमेंट कर कर मुझे बोलेंगे कि दी ये बहुत ही ऑसम पैक है। अपना फीडबैक इसे जो जो भी शेयर करेगा नीचे ज़रूर देना कमेंट बॉक्स में। आपको इस पैक को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है गाइस, इसमें एक भी गुठली नहीं रहनी चाहिए। मोस्टली व्यूवर्स क्या गलती करते हैं कि वो ऐसे ही पैक को मिक्स कर कर छोड़ देते हैं, उसका अच्छी तरह से पेस्ट तैयार नहीं करते हैं। आपको इसे ओवरनाइट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है और नेक्स्ट मॉर्निंग कैसे अपने बालों पर अप्लाई करना है आगे वीडियो में मैंने आपके साथ शेयर किया है। आप देख सकते हैं कि मैंने इसका अच्छी तरह से एक स्मूथ पेस्ट तैयार कर लिया है। अब आपको इसे ऐसे ही नहीं छोड़ना है, आपको लेना है एक फॉइल पेपर, उसको लेकर जितना आपका बर्तन है, जिस बर्तन में आपने इस पैक को तैयार किया है उतना फॉइल पेपर की कटिंग कर लीजिए और इस तरह से इसको पूरी तरह से रैप कर दीजिए। इस तरह रैप करने से जो हमने इसमें चीज़ें ऐड की हैं वो इन्हेंस होगी, जिससे कि हमारे बालों में बहुत ही प्यारा सा कलर आएगा। जो आपके सफ़ेद बाल हो चुके हैं जड़ों से वो बिल्कुल ब्लैक कलर में कन्वर्ट हो जाएंगे। गाइस, आपको इस तरह से पूरी तरह अच्छी तरह से रैप कर दीजिए, बिल्कुल भी हवा क्रॉस नहीं होने देनी है। इस तरह एक बार आप मेहंदी पैक लगा कर देखिए, आपको बहुत ही ऑसम और अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो अब मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ आपको इस पैक को कैसे अपने बालों पर अप्लाई करना है। मैंने हेयर वॉश किए हुए हैं, आप देख सकते हैं कि मेरे हेयर्स सेमी ड्राई हैं और मैंने इसे अच्छी तरह से कॉम कर ली है बालों पर। अब आपको इस पैक को अपने बालों पर अप्लाई कर लेना है। कुछ व्यूवर्स का ये कमेंट होता है कि दी क्या ऑयल किए हुए बालों पर हम ये पैक लगा सकते हैं, तो येस डियर, अगर आपने ऑयलिंग की है तो आप इस पैक को लगा सकते हैं, बट अगर आपके बाल गंदे हैं, डर्टी हैं, तो आपको इस पैक को अपने गंदे बालों पर अप्लाई नहीं करना है। पहले बालों को अच्छी तरह से वॉश कर लीजिए, उसके बाद ही बालों पर ये पैक अप्लाई कीजिए। मैं खुद से इस पैक को अपने बालों पर अप्लाई कर रही हूँ। अगर आपके घर में कोई अवेलेबल है तो आप उससे इस पैक को लगवा सकते हैं। मैंने हाथों पर ग्लव्स पहन लिए हैं क्योंकि इसका कलर बहुत ही औसम आने वाला है बालों पर।
मोस्टली अक्सर जो कमेंट बॉक्स में कमेंट भर भर कर आता है गर्ल्स का, वो ये कि क्या दी हम इस पैक को अपने बालों पर अप्लाई कर सकते हैं। हमने कुछ दिन पहला ही अपने बालों पर रिबॉन्डिंग कराई थी, अपने बालों पर स्मूथनिंग कराई थी, जहाँ कोई और ट्रीटमेंट करवाया था। तो गाइस आप इसे बेफिक्र होकर अपने बालों पर अप्लाई कर सकते हैं। इससे आपके बालों की जो डैमेज हो चुके हैं, आपके बाल रफ हो चुके हैं, वो भी क्योर होंगे। साथ ही साथ आपके बालों पर कलर आएगा, बहुत ही प्यारी सी शाइन आएगी। कुछ व्यूवर्स का ये भी कमेंट होता है कि दी हमने पार्लर से ट्रीटमेंट करवाया था, उससे हमारे बाल बिल्कुल ही बेजान हो चुके हैं। तो गाइस आप एक बार ये पैक अप्लाई करके देखिए, आपके बेजान बालों में बिल्कुल जान आ जाएगी। कुछ व्यूवर्स का ये भी कमेंट होता है कि दी घर में छोटे बच्चे हैं, दस साल के, बारह साल के, पंद्रह साल के, क्या उनके बालों पर हम ये पैक लगा सकते हैं? तो यस डियर, आप ये पैक उनके बालों पर लगा सकते हैं क्योंकि हमने इसमें कोई भी केमिकल वाली चीज़ ऐड नहीं की है। आप देख सकते हैं कि मैंने खुद से कितनी अच्छी तरह से ये पैक अप्लाई कर रही हूँ। अगर आप भी चाहते हैं कि अगर आप कोई भी हेयर पैक खुद से अप्लाई करना चाहते हैं तो ये एक्सपीरियंस की बात है डियर, आप अप्लाई करके देखिए, आपको एक से दो बार में ही अप्लाई करना आ जाएगा। आपको इस तरह से सारा पैक अपने बालों पर लगा लेना है और आधे घंटे के लिए या फिर एक घंटे के लिए इसको ऐसे ही छोड़ देना है। उसके बाद आपको नॉर्मल पानी से अपने बालों को वॉश करना है, शैम्पू यूज़ नहीं करना है। हेयर पैक लगाने से पहले आपको शैम्पू से अपने बालों को वॉश कर लेना है। हेयर पैक लगाने के बाद नॉर्मल पानी से, नॉर्मल टेम्परेचर के पानी से हेयर वॉश कीजिए, ना ही पानी ज़्यादा गर्म हो और ना ही ज़्यादा ठंडा। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, चैनल पर विजिट कीजिए jeewan beauty tips, वहाँ पर आपको बहुत सारी home remedies, face pack, hair pack देखने को मिलेंगे जो कि हंड्रेड परसेंट आपके बालों पर और चेहरे पर काम करते हैं। तो गाइज़ आप इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, अपना प्यार मेरे चैनल पर इसी तरह बना के रखिएगा, मुझे सपोर्ट कीजिएगा। पूरा हेयर पैक मैंने बालों पर अप्लाई कर लिया है। 30 मिनट के बाद मैं नॉर्मल पानी से बालों को वॉश कर लूँगी। ये लास्ट वाली वीडियोस ज़रूर वॉच कीजिए, आपके लिए यूज़फुल होंगी।
तो गाइस मिलते हैं मेरी नई और नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखिएगा। Thanks for watching, take care, bye bye.